Hello everyone, welcome to Pratibha creative. आज इस वीडियो में मैं आपको ये सिंपल kurti ki cutting और stitching बताऊंगी। ये मैंने डेढ़ मीटर फैब्रिक में ही कुर्ती रेडी करी है। इसमें जो ये मैंने नेक बनाया है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, मैंने अपनी पिछली वीडियो में बना के बताया है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए। तो सबसे पहले हम kurti cutting करेंगे। तो उसके लिए मैंने फैब्रिक लिया है, मैंने 1.5 मीटर फैब्रिक लिया है जिसे मैंने लंबाई में इस तरह से फोल्ड कर लिया है। तो देखिए इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे, फोर फोल्ड में इसे हम फोल्ड करेंगे। तो देखिए इस तरह से इसे फोल्ड करेंगे। ये वाला फोल्ड हम उतने पे लगाएंगे जितना हमारा हिप है उसका वन फोर्थ कर लेंगे और उसमें हम वन इंच प्लस करके ले लेंगे। तो इसमें हमारी हिप की चौड़ाई है थर्टी सिक्स, उसका वन फोर्थ हुआ नाइन इंच, उसमें मैंने वन इंच प्लस करके लिया है। तो इसमें मैंने टेन इंच पे इस तरह से फोल्ड कर लिया है। अब देखिए यहाँ ऊपर से हम कुर्ती की लेंथ लेंगे, जो भी हमारी कुर्ती की लेंथ है उस हिसाब से यहाँ पे हम ले लेंगे और यहाँ पे मार्क लगा देंगे। तो इसमें मैंने कुर्ती की लेंथ ली है थर्टी एट इंच। अब यहाँ देखिए ऊपर की तरफ हम शोल्डर लाइन का मार्क करेंगे। तो इसमें मैंने देखिए सेवन इंच में मार्क लगाया है। इसमें हमारी शोल्डर लाइन फोर्टीन इंच है जिसका मैंने हाफ यहाँ पे सेवन इंच में मार्क लगाया है। अब देखिए यहाँ से हम आर्म होल का मार्क करेंगे। तो आर्म होल भी मैंने इसमें सेवन इंच पे ही मार्क लगाया है। अब यहाँ से हम चेस्ट का मार्क करेंगे। तो चेस्ट इसमें हमारा थर्टी सिक्स इंच है, उसका हम वन फोर्थ करेंगे तो नाइन इंच में मैंने मार्क लगा दिया इस तरह से। अब देखिए यहाँ पे हम कुर्ती की पीछे की आर्म होल की गोलाई दे देंगे पहले, और फिर आगे की तरफ देखिए इस तरह से हाफ इंच का इस तरह से मार्क लगा के ऊपर से मिला देंगे और यहाँ पे भी देखिए इस तरह से गोलाई दे देंगे आर्म होल की। ये हमारी बैक और फ्रंट की यहाँ पे आर्म होल की गोलाई लग गई है। अब देखिए यहाँ से हम ऊपर से पहले हम मार्क लगा लेंगे फोर्टीन इंच पे कमर के लिए, और फिर यहाँ से जो भी हमारी कमर है उसका हम वन फोर्थ कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सेवन पॉइंट फाइव इंच पे मार्क लगाया है। फिर देखिए यहाँ से हम हिप के लिए मार्क करेंगे। तो हिप मैंने यहाँ पे ट्वेंटी वन इंच पे मार्क लगाया है और यहाँ से जो भी हमारा हिप है उसका हम वन फोर्थ कर लेंगे। तो नाइन इंच में यहाँ पे मैंने मार्क लगा दिया है। आगे की तरफ देखिए वन इंच हमारा ये फोल्डिंग के लिए चाक बनाने के लिए एक्स्ट्रा मैंने लेते हुए इस पर मार्क लगाया था। अब इसे हम मिला लेंगे और इसमें हम मार्जिन का मार्क लगा देंगे। ये जो हमने मार्क लगाया है इसे हम देखिए नीचे तक इस तरह से मिला देंगे। वन इंच का गैप दिया था आगे की तरफ, तो वन इंच का ही गैप देते हुए नीचे तक हम इसे मिला लेंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए इस तरह से मार्क लगा दिया है। ऊपर की तरफ देखिए इस तरह से हम वन पॉइंट फाइव इंच का गैप देते हुए इसे मिला लेंगे। नीचे की तरफ भी हम वन इंच का गैप देते हुए इसे कट कर देंगे। तो देखिए मैंने कुर्ती को कट कर दिया है। अब जो हमारा कुर्ती का फ्रंट पार्ट है उसे अलग कर लेंगे और बैक को हम अलग करके साइड में रख देंगे। तो बैक को हम साइड में रख देंगे और फ्रंट को ले लेंगे। और ये जो हमने फ्रंट पार्ट की गोलाई दी है आर्म होल की, इसे हम कट कर लेंगे। तो इसे भी हम कट कर देंगे देखिए इस तरह से।
तो ये देखिए मैंने इसे कट कर दिया है। अब हम स्लीव की कटिंग करेंगे तो उसके लिए मैंने फैब्रिक लिया है। इसे मैंने फोर फोल्ड में इस तरह से फोल्ड करके लंबाई में रख लिया है। अब देखिए यहाँ पे हम स्लीव की लेंथ लेंगे। इसमें मैंने पफ स्लीव बनाई है तो मैंने फाइव इंच पे मार्क लगाया है क्योंकि आगे की तरफ इसमें हम वन इंच का फोल्डिंग लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पे ऊपर की तरफ हम पफ के लिए मार्क लगाएंगे तो टू इंच में मैंने यहाँ पे मार्क लगाया है। आपको जितना भी पफ चाहिए उस हिसाब से यहाँ पे मार्क लगा लीजिएगा। थ्री इंच तक आप इसमें मार्क लगा सकती हैं। तो इस तरह से मैंने इसे यहाँ पे मार्क दोनों साइड पे लगा दिया है। अब यहाँ से हम आर्म होल ले लेंगे तो सेवन इंच पे यहाँ पे हम मार्क लगा देंगे। और ये जो मार्क लगाया है यहीं से देखिए आगे की तरफ इस तरह से थ्री इंच पे हम मार्क लगा लेंगे इस तरह से। अब देखिए यहाँ पे हम बॉटम का मार्क लगाएंगे तो बॉटम का भी मार्क हम वहीं से लगाएंगे जहाँ से हमने टू इंच का मार्क लगाया था। तो मैंने यहाँ पे देखिए फाइव इंच पे मार्क लगा दिया है बॉटम के लिए और इसे मिला लेंगे। और ये जो मार्क लगाया है इसके नीचे हम मार्जिन दे देंगे और साइड में भी मार्जिन देते हुए इसे हम इस तरह से मिला लेंगे। अब देखिए ये वाला जो मार्क है यहाँ से हम इस तरह से गुलाई देते हुए ऊपर तक मिलाएंगे। जहाँ तक हमने ये टू इंच का मार्क लगाया था वहीं तक हम इसे मिलाएंगे। फिर आगे की तरफ से देखिए इस तरह से आर्म होल की गोलाई दे देंगे और फिर इसे हम कट कर लेंगे। तो ऊपर की तरफ ये जो हमारा टू इंच है ये हमारा पफ के लिए हमने ऊपर की तरफ छोड़ा है, दोनों साइड पे छोड़ा है, नीचे और ऊपर दोनों तरफ। अब देखिए ये जो हमारे आगे की ये जो आर्म होल की गोलाई है इसे अब हम कट करेंगे। तो अब इसे हम कट कर लेंगे इस तरह से, जो हमने मार्क लगाया है उसे कट कर देंगे। तो ये हमारी स्लीव की कटिंग हो गई है। अब देखिए इसमें जो आगे की तरफ एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे। और फिर हम स्लीव को ओपन कर लेंगे। एक स्लीव हम ले लेंगे, दूसरे को हम साइड में रख देंगे। अब देखिए यहाँ पे जो हमने आगे की तरफ मार्क लगाए थे टू इंच पे, वही हम मार्क दूसरे साइड पे भी इस तरह से लगा देंगे, दोनों तरफ, नीचे और ऊपर दोनों तरफ इस तरह से, और स्लीव को ओपन कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो ऊपर की तरफ ये जो हमने मार्क लगाया है इससे हम आगे की तरफ टू इंच पे मार्क लगाएंगे। सेम दूसरी साइड पे भी इसी तरह से हम मार्क लगाएंगे। ये जो मार्क है उसी के आगे हम टू इंच पे मार्क लगाएंगे और फिर हम सुई धागा लेंगे। और देखिए ये जो हमने मार्क लगाया यहीं से हम वहाँ तक इस तरह से छोटे-छोटे से टाँके लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे हम पफ बना लेंगे। धागे को हम उतना खींचेंगे जितना हमें यहाँ पे पफ चाहिए।
और फिर देखिए इसके यहाँ पे हम सेंटर देख लेंगे। इस तरह से यहाँ से सेंटर से हम यहाँ से देख लेंगे। सेवन इंच हमारा यहाँ तक आर्म होल आना चाहिए और फिर यहाँ पे हम नॉट लगा देंगे। तो इस तरह से देखिए ऊपर की तरफ हमारा ये पफ रेडी है। अब नीचे की तरफ भी देखिए ये जो मार्क लगाया है इससे हम आगे की तरफ वन इंच पे ही हम इस तरह से सुई को लेते हुए यहाँ पे टाँके लगा देंगे। तो नीचे की तरफ जो हमने मार्क लगाया है उससे हम वन इंच का गैप देते हुए इस पर हम टाँके लगाएंगे। फिर देखिए इस तरह से धागे को खींच लेंगे और यहाँ पे इस तरह से पफ बना लेंगे और फिर यहाँ पे हम नॉट लगा देंगे। अब इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से यहाँ पे हमारा ये पफ रेडी हो जाएगा। अब ये देखिए मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। स्लीव को हम रॉन्ग साइड पर रखेंगे और इसके ऊपर पट्टी लगाएंगे। तो ये मैंने पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई मैंने 2.5 इंच ली है। अब देखिए इसे इसके ऊपर रखेंगे और इस तरह से रखते हुए इसके ऊपर हाफ इंच पे हम सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अब देखिए इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और स्लीव को राइट साइड पर रखेंगे और ये जो हमारी पट्टी है इसको आगे की तरफ देखिए हाफ इंच तक फोल्ड करेंगे और ये वाली सिलाई है इसके ऊपर से इस तरह से रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। इस तरह से नीचे हमारे ये फोल्डिंग रेडी हो गई है। इसी तरह से हम दोनों स्लीव को बना लेंगे और यहाँ पे देखिए फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। अब कुर्ती का हम बैक पार्ट लेंगे, उसके ऊपर हम पट्टी लगाएंगे। तो उसके लिए देखिए मैंने तिरछा पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई मैंने टू इंच ली है। अब देखिए इसे इसके ऊपर इस तरह से फोल्ड करते हुए रखेंगे। तो इसको हाफ में फोल्ड कर लेंगे, फिर इसके ऊपर देखिए इस तरह से रखते हुए हाफ इंच पे हम पूरे नेक पे सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है, ये देखिए इस तरह से। अब कुर्ती को हम राइट साइड पे रखेंगे। अब हम कुर्ती का फ्रंट पार्ट लेंगे। ये नेक की डिज़ाइन मैंने पिछली वीडियो में बताई है, तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब देखिए ये जो हमने पट्टी लगाई थी इससे हम जस्ट बगल में देखिए इस तरह से रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से दूसरी साइड पे भी देखिए ये जो सिलाई है इससे हम इस तरह से रखेंगे, उस पर सिलाई लगा देंगे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब देखिए इसे हम इस तरह से फोल्ड करते हुए, ये जो हमने सिलाई लगाई है देखिए इसे इस तरह से फोल्ड करते हुए बैक नेक पे हम तुरपाई कर देंगे। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे हमारे नेक की फिनिशिंग आ जाएगी। और ये देखिए मैंने साइड की भी सिलाई लगा दी है फिटिंग की। अब इसके ऊपर हम चाक बनाएंगे। तो चाक बनाने के लिए देखिए इस तरह से ये जो हमने हिप तक सिलाई लगाई है और आगे की तरफ जो हमने वन इंच लिया था एक्स्ट्रा, उसे देखिए इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो एक इंच जितना हमने गैप लिया उतना ही इसे फोल्ड करेंगे, नीचे की तरफ भी और साइड की तरफ भी, और फिर इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह इस तरह से इसके ऊपर हम इसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। दूसरी साइड पे भी देखिए इसे इस तरह से फोल्ड करते हुए यहाँ तक पहले हम सिलाई लगा लेंगे।
तो देखिए एक साइड पे मैंने सिलाई लगा दी है, ये देखिए नीचे से इस तरह से फोल्ड करते हुए मैंने इस पर सिलाई लगा दी है। अब दूसरी साइड पे देखिए हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये देखिए यहाँ पे इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे, जितना हमारा वन इंच का गैप है उतना ही फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर से सिलाई लगाते हुए इस तरह से हम पूरे कुर्ती पे चाक बना लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने इसके ऊपर सिलाई लगाते हुए चाक बना ली है, ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से ये हमारी कुर्ती की सिलाई हो गई है। अब इसके ऊपर हम स्लीव भी अटैच कर देंगे। तो ये जो हमने स्लीव बनाई इसकी फिटिंग की सिलाई लगा देंगे और इसके ऊपर इसे अटैच कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसके ऊपर स्लीव को अटैच कर दिया। इस तरह से हमारी ये पफ स्लीव आएगी। तो ये कुर्ती रेडी हो गई है। 1.5 मीटर फैब्रिक में बहुत अच्छे से कुर्ती बनके तैयार होगी। तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको कुर्ती का डिज़ाइन अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।